जहिन सात्यू नमस्कार दोस्तों स्वागत आपके अपनी यूट्यूब चैनल एजूकेशन फर्स्ट इन्फॉर्मेशन 2.0 में दोस्तों हम आपके लिए एमे पॉलिटिकल साइंस जो एमे करते हैं प्राइबेट पॉलिटिकल साइंस से उनके लिए हम फेपर सॉल्व करा रहे हैं जो चित्रा के मॉडल पेपर होते हैं उनको हम solve करा रहे हैं जिसमें paper first लेकर 4 तक हमने total upload कर दिये और दोस्तों आपका पांचवा paper भी upload हो गया है और आज हम आपके लिए paper code 471 की इस वीडियो की जो मेरा थन है total question total question ठीकर total question लेकर आए है जिसमें 396 question है इस वीडियो में आपको 396 question देखने को मिलेंगे और 396 question से ही आपके 100 question पूछ जाएंगे किसमें से 396 question से कम से भी कम आपके 90 question आपको देखने को मिलेंगे चलिए दोस्तो वीडियो की starting करते हैं दोस्तो बता दे जो बुक का नाम है state politics in इंडिया यानि भारत में राजय राजनिती भारत में राजय राजनिती और पार्ट का नाम है सेदान्तिक आधार अर्थ एवं स्वरूप द्रश्टिकों बर्तमान प्रवर्तिया दोस्तो इस इस बुक में भारत में राजय राजनितींग में आपके टोटल छे चैप्टर है छे चैप्टर में यह पहला चैप्टर है और दोस्तो इसी तरीके से आपके second, third, fourth, five, six इस तरीके से continue आपके चैप्टर आते रहेंगे चले दोस्तो बिना रुखे वीडियो की start करते हैं दोस्तो वीडियो के अंतक बने रहें और इस वीडियो में आपको का सब्सक्राइब करते हैं कोशन फटाफट पढ़ते रहेंगे क्योंकि दोस्तो बिना रुखे वीडियो की start करते हैं कोशन नमबर बन भारते संग की विभिन इकाईयों राज्या की राज्या की राज्या राज्या के अपने सम्मीदान नहीं है कि पचासवे दसक में राज्या राज्या निती को अभी वक्ति दी किसने ऑफसन एक कांग्रेस की एक दल्या पिर्भूत तुने चौथा केंद के समक्स राज्या राज्या निती का इस्तान है दूसरा ठीक है तोस्तो इसी तरीके तो फटाफट देखते चलेंगे अपने को कोशन और आंसर को और आप भी देखते चलिए महराष्ट मदलित आंदोलन चलाया किसने आर पी आई ने कोशन नमबर शिक्स गोरक्ष्या अंदोलन चलाया किसने आर एस एस ने सिवन गटवंदन सरकार्दर सामने आई 1994 में हरित क्रांती हुई सत्तर के दसक में ऑप्सन बी कोशन नमबर टैन सरकार्या आयोग की नियुक्ति हुई 1983 में ऑफ्सन बी इलेबन जेपी आंदोलन के प्रिणनेता थे जेपी जेपी जेपिरकास कौन जेपी जेपी जेपिरकास जेपी और नारायान ठीक है किसके जेपी आंदोलन के प्रिणनेता ट्वेल देश में किस वर से किस बढ़ सापात कर लगाया गया उने सो पिचेत्तर में तेरे हरियाना के पिरसिद नेता चौधरी देवीलाल कौन चौधरी देविलाल हरियाना के पिरसिद नेता थी सेथकारी संगठन महरास्ट से संबनित है फेडरलीजम विदाउट दी सेंटर रचना किसकी है लॉरेंस सेज की आप्सन ए राइट आंसर सोले राजय राजनिती का सर्मान द्रेश्टिकोंड है व्याष्टी द्रेश्टिकोंड आप्सन डी राइट आंसर सत्रे कोशन नुबर सत्रे कि दा पॉलिटिक्स ऑफ डेवलोप्मेंट एरियाज किसकी रचना है ऑफ्सन ए जी ए आमंड एवं जे एस कालमेन की अठारे व्याष्टि द्रेश्टिकोंड का पिर्योग क्या पॉल व्रॉष्ट ने किसने व्याष्टिकोंड का पॉल इस्टेट पॉलिटिक्स इंडिया किसकी रचना है मायरन किसकी मायरन विनर की कोशन नंबर बीच का ऑप्शन ए राइट आंसर 21 एथिहासिक बहुतिकबाद है मार्क्सवादी द्रेश्टिकोंड कोशन नंबर 22 सापेक स्वाथिता रखती है किसमें राजनिती में 23 इंडिया इंडिपेंडेंट रचना है किसकी चार्ल्स वेतल हीम की 24 फ्रेंकफर्ट इस्तित है जर्मनी में ऑप्शन भी राइट आंसर 25 ग्रामसी नव मार्क्सवादी 26 फ्रेंकफर्ट इसकुल के विचारक है अल्थूजर को लाकोषकी पुलांज यानि ऑप्शन डी यह सभी ऑप्शन डी राइट आंसर कोशन नंबर 27 लियो साड था एक दार्सनिक ऑप्शन ए राइट आंसर 28 निरजातिया दंगव पर द्रिश्टिकोंड विक्षित हुग क इंडिया पॉल विरॉस ने ऑप्शन सी राइट आंसर 29 इंडिया अगेंस्ट इट्सेल्फ किसकी रचना है ऑप्शन ए संजी वरुआ की तीस इंटर्ट गेटिंग सोचल कैपिटल संपादित की किसने की कोशन नंबर 30 का उप्रुक सभी के द्वारा देपान भट्टा चार कितने दसक तक राज्य राजनिति केंद्र के पिरभाव में रही यानि दो दसक ऑप्शन ए राइट आंसर 32 1950 के दसक को निम्लिखित में किस विद्वाने सरवार्दी खतरना के दसक कहकर समुदित किया सेलिंग हैरी सन ने 33 निम्लिखित में से किस वर्स को गठवंदन सरकार का अवुद्य वर्स माना जाता है 1979 में और सी राइट आंसर को नमबर 30 को थार्टी फूर को थार्टी फूर निम्लिखित में कौन छेत्र राज्य राजनिति के उपज नहीं है इंद्रा गांदी ऑप्शन डी राइट आंसर 35 निम्लिखित में कौन ब्यवस्तित रेश्टिक को यह सम्मदित है ऑफ्शन ची पॉल ग्रास पॉल ग्रास को नमबर दोस्तों है थे हमारे चैप्रफ फर्स्ट के और चैप्र सेकेंड़ी तरफ चलते हैं कि सब्स्राइब प्रकरतियां अब रख शेटाइवं प्रकरिया व्यस्ताफिका का रीज पालिका और नियाइपालि सब्सक्राइब करें ताकि सब्सक्राइब करें और हम उसको आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं कोरे राज्यक के कार्रयों में सहायता वा सलहा देने के लिए एक मंध्री परिष्ट किसके परशाध पढ़े हैं और राजपाने किसके नियुकति के परशात परशाध परियंट। किस अनुच्छेत में 164 के एक में कोशे मंदर साथ मुख्यमंत्री साधरांतर विधान सवा के सधाश्य होता है option a right answer question 8 क्या विधान परिश्द कि किसी सधाश्य को राज्य का मुख्यमंत्र बनाया जा सकता है लेकिन उसे विधान सभा का सदस्य जितने जल्दी हो सके बनना पड़ेगा option A right answer question number 9 मुख्य मंत्र की पदावदी कितनी होती है option D जब तक विधान सभा में उसके तल का वहुमत है question number 10 कौन सा तत्मुख्य मंत्री की इस्तिती को पिरवायत नहीं करता है उसकी आर्थिक निती question number 11 की तरफ चलते है कि निम्ली खित में से किस इस्तिती में राज्य मुख्य मंत्री को अपना त्याग पत्र देना पड़ता है option D कि उप्रुक सभी स्थिती में यह तीनों स्थिती ठीक है question number 12 यदि मुख्य मंत्री राज्य विधान सभा के कार्यकाल के समाप्त होने से पूर्व त्याग पत्र दे तो राज्य पार निम्ली कित में से कौन सा कदम उठाएगा option A सत्तारूण दल को नए निता के चुनाव के लिए कहेगा question number A right answer question number 13 मुख्य मंत्री की नियुक्ती में राज्य पार निम्ली कित में से किस इस्थिती में अपने विवेक का पिर्योग करेगा option C कोई विधान सबा में किसी एक डल को इस पर वहुमत ने होने की इस्थिती में वहुमत दल का कोई सर्मान ने तर्न नहीं होने तब दोनों ए वं विदोन इस्थितियों में चौदे राज्य सरकार का पिर्वक्ता कौन होता विधान सबा अध्ध्यक्ष 15 राज्यपाल को विधान सबा भंग करने की सलाय कौन दे सकता है option A मुख्यमंत्री question number 16 मुख्यमंत्री उत्तरदाई नहीं होता किसके पिर्थि इन से किसी के लिए भी नहीं यानि इन में से किसी के लिए भी नहीं उत्तरदाई नहीं होता है question number 17 किसी मंतरी को अपना त्याग पत्र सौंपने के लिए कहा जा सकता है यादि उसने मुख्य मंतरी का विश्वास खो दिया हो यानि ऑप्शन डी राइट आंसर अन्निस निम्री期 मैं से कोन से कारे मुख्य मंतरी के हैं उपरोग्त सबी निम्री खित मैं से कारे मुई अपशन डाल तन्ती का नहीं है करता कर सकता है इसाद बाकि के सब कारे हैं ठीक है अप्शन कोशें नमबर 27 संब्सक्राइब नहीं है राज्य की सुरक्षा के पृट्थी सी राइट आंसर किस पर उप्पर सभी स्थितियों पर यानि यह राइट आन्सर है सभी कोशें नमबर 23 थि निम्लिखित में से कौन सा कथन असत्य है option B, राजय पाल को यह अधिकार है कि वेह मुख्य मंतरी में mुख्य मंतरी से राजय की प्रसासन से समदित कोई सूच ना माँगे question number 24, सम्मिदान का कौन सा अनुछित मुख्य मंतरी के कर्तब्य कैसे समदित है option C, यान 166 मुख्य मंत्री के अलावा राज्य मंत्री परिश्यत के अन्य मंत्री न्यूक्त किये जाते हैं किसके अप्शन B मुख्य मंत्री के सलाय पर राजपाल द्वारा कोशिय नुमबर टॉंटी एट राज्य मंत्री परिश्यत सामूई के रूप से किसके पिट्टि उत्तरदाई होता है अप्शन B राज्य पाल के 29. कोई व्यक्ति राज्य विधान मंडल किस दस्ता के बगर कितनी दिनों तक मंत्री पत्पर बना रहे सकता अच्छे महीनी के लिए 30. मंत्री परिश्द राज्य विधान सभा के पिर्ति सामुही के रूप से तरदाइद हो का सम्मिधान के किस अनुच्छेत में ऐसा कहा गया है तिसका आंसर ऑप्षन भी आर्टिकल 164 के सेकंड में ठीक है कोश्य नंबर 31 कि किसी मंत्री द्वारा अपना पत्त ग्रिहन करने किस अनुच्छेत में कहा गया आर्टिकल 164 के तीन में कोश्य मत्री जो निरंतर छह महिनी के अबधी तक राज्य विधान मंडल का सदस्य से नहीं बनता है उस अबधी के समाप्ति पर मंत्री नहीं रहेगा किस अनुच्छेत में कहा गया है आर्टिकल 162 के सेकंड में राज्य के मंत्री के वेतन और भत्ते के विश्य में अनुच्छेत 164 के फाइब में कहा गया है यानि ऑप्शन डी राइट आंसर 34 सम्मिदान के अनुच्छेत 164 सम्मिदी थे किस से उप्रूग सभी इस्तिती ते यानि यह राइट आंसर है कोश्य नंबर 35 मंत्रियों के विवहाओं का बटवारा राज्य पाल मुख्य मंत्री के अनुच्छा से करता है ऑप्शन सी राइट आंसर 36 राज्य पाल किसी मंत्री को बरकास कर सकता है मुख्य मंत्री के परामार्स पर ऑप्शन डी राइट आंसर 37 राज्य मंत्री मंडल की वैठंग बुलाता है मुख्य मंत्री ऑप्शन डी राइट आंसर 38 राज्य मंतिर परिशद के सदस्य को अवस्य होना चाहिए किसका राज्य विधान सभा का सदस्य ओप्शन ए राइट आंसर कोशन नमबर 39 भारता समीदान नुस्वार राज्यों में किस पिरकार की सासन परिणाली अपनाई गई है कोशन नमबर 553 39 का संसते सासन परिणाली ओप्शन भी राइट आंसर 40 राज्य मंतिर परिशद में कितने मंतिरी होंगे इसका निर्णा कौन करता है मुख्य मंतिर ओप्शन ए राइट आंसर 41 राज्य मंतिर परिशद में मंतिरों की कितने स्रणी हो सकती है 43 द्राज्य मंत्री परिश्यत में मंत्रियों के वेतन और भत्ते के द्वारा निश्यत किये गए जाते हैं क्या विधान मंडल द्वारा कोशन नमबर 43 का C राइट आंसर 44 यदि विधान सबा कोशन नमबर 44 मत्र के मंत्र कर्णा परित कर दे तो इसका और सी समझ मंत्र को त्यागपत्र देना परे पाड़े गाउप्स्वाइथ की नियुक्त प्राय होती है सताय में एक बार और स्टन राइट अंसर है फोटी सीठ राज्य मंत्र के बैठक की अद्धुश्त करता हैम候 Shक राइट आंसर कोशन नमबर 47 मंत्री परिषद की बैठक का कोरम गणपूर्टी होती है यानि कोई कोरम नहीं होता मंत्री परिषद की बैठक में 48 राज्य की कार्यपाली का सक्ति नियत होते है किसमें मंत्री परिषद में कोशन नमबर 49 राज्य बिधान मंडल मिलकर बनता है राज्य पाल देथा बिधान मंडल से कोशेंबर 50 राज्यों की विधान मंडलों के गठन के विशय में सम्मिधान कौन से अनुच्छेद में वहस्ता की गई है आर्टिकल 168 में 51 जहां किसी राज्या की विधान मंडलों के दो सदन है वहां एक नाम विधान परिशद वे दूसरे का नाम विधान सबा होगा सम्मिधान के सनुच्छेद में कहा गया है आर्टिकल 168 के सेकिन में 52 राज्ये विधान मंडलों का उपरी सदन विधान परिशद है विधान सबा को कहते हैradas बिधान सभा में 54 जो में बिधान परिश्दों के संगठन या विग्टण के संवन्द में संयदें के अनुच्छित 171 वियरस्ता की गई पचास बिधान सभाग की अधिक्तम संक्या 500 होती है और राइट आंसर कोश्य नमर 56 विधान सभागी नियुनितम सदस्य संक्या 60 से कम नहीं होनी चाहिए और राइटां से 57 विधान सभागी संविदान का अच्छे 170 संब्दित है फिप्टी नाइन 58 राज्या की बिधान परि सभागार्ग विधान सभा कि संक्या 50 कम नहीं हो गीं सअसे 59 मैं राज्या बिधान सभा श्यवाग मनुनित बनुर्याँ करता है और बिधान सभाकी अधिक्तम संक्या होती है पांच वर्ष, साथ, पिर्टिक राज्य की पिर्टिक विधान सभा जैदी पहले ही बिगर्टित नहीं कर दी जाती तो भे अपने पिर्थमा दीवेशन के लिए नियत किती से पांच वर्ष तक के लिए वनी रहेगी, सम्मिधान के किसन उच्छेत में कहा गया है, आर्टिकल सभा के कारकाल को एक वार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है ऑप्शन दी राइट अंसर, 63 राज्य बिदान परिशत का कार्रेकाल होता है, छे वर्ष एक तहाई सतर से पिट्तिक दो वर्ष वाद अवकाज गिहन करते हैं, यानि राज्य बिदान परिशत का, 25 निम्ले खितमे 1 कौन सी जूगिता राजवद्धान सब्स्वा की सदस्वा की सदस्वत्य के लिए अनिवार हैं उसे इसनाँ तक होनाचाइए यानि अनिवारत नहीं हैं दोस्तो इसमें किरा अनिवार्त नहीं हैं ठीक है तो अनिक्या निवारे नहीं है उसे इसना तक होना चाहिए यानि ओप्सन डी राइट आंसर 66 राज्य बिधान परिशत का सदस्य होने के नियुनितम आयू सीमा क्या है बी तीस वर्ड़्स कोशन नमबर 67 राज्य बिधान सभा के संचालन पता अधिकारी को कहते हैं अध्यक्ष औप्सन डाइट आंसर 68 बिधान परिशत की कारवाही का संचालन करने वाले अधिकारी को क्या कहते हैं सभापती कौशन नमबर 69 निम्रे कितमें से कौन सा अधिकारी बिधान सभाद का नहीं है ऑप्सन सी यह संमिधान के संसोदन की परिक्रिया सुरू कर सकती है ऑप्सन सी राइट आंसर 70 राज्य बिधान परिख का अपना तयाकपत किसे सौपता है उपाद दक्ष को आप्सन फी राइ राइट आंसर कोश नंबर सेवन्टी टू कि यदि कोई दन में देख द्धान परिशत द्वारा उसके प्राथ होने के चौज़र दिन के भीतर बापस नहीं क्या जाता तो दोनों सद्वनों द्वारा पारित नहीं समझा जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर सेवन्टी थ्री भात्य संग के अधिन राज्य का पीदान कौन होता है राज्यापाल औका शक्ति किसंपे नहीं पने, फोगी और ऑप्शन है राज्यापाल यानि ऑप्शन्टि राइट आंसर स्मधार का अनुछाय प्षू नंबर में सेवन्टी राज्यापाल के पत पर निकत नुत होने क चाहिए यानि उप्रूग दी यानि उप्रूग सभी भारत का नागरी हो 25 के आयों पूरू कर चुका हो वह संसत्य या किसी राज्य विधान मंडल का सदस्य नहों कोशन नमबर शेवंटी शेवंटी शेवन में बी राइट आंसर सेवंटी एट राज्य की राजेपाल को राश्त परदी अपने हश्ताक्षर मुद्डर सहीत अधीपत्र द्वारा न्यूग करेगा सम्मिदान के किस अनुच्छी से संब्धित है आर्टिकल 155 से संब्धित है seven nine राज्य पाल ये प्धेव गोपनी तक स संग सासित प्रदेशों का राजयपाल नुक्त क्या जा सकता है राजयपाल का कार्यकाल होता है पांच वर्ष के लिए कोई भी भी भारत का नागरी कितनी वार राजयपाल बन सकता है क्या राजयपाल करे करने का पुर्ष करने का अधिकार है ओप्सन वी राजयाव या घर सॊब्व को किसी पिर्कार के सक्तिया प्राप्तन से नेव राय निक सक्तियां सी राइड एंड सर्शेवन राज्य पाल निम्सेट में इस कि नहीं करता हैStand डी राज्य के उच्छ नियाल लाक के नियादीश की एटी एट राज्य पाल विधान सभा में आंगल भारते समूदा कि कितने व्यक्तियों को मनुनित कर सकता है और राइट आंसर यानि एक राज्य पाल विधान परिश्द में अधिक से अधिक कितने सद्रिश्दियों को मनुनुनित कर सकता है और राज्य पाल सर्वोच नियाल लाक के बिठ्टि उत्तरदाइद होता है 91 91 संसत के संद्रम में राष्टपति और विधान मंडल के शंद्रम में राज्य पाल की निमले कितमे से कौण से सक्त्याम समान है यानि इनमें दोस्तों पढ़ लीना काफी है उप्रुक्थ सभी समान है 92 राज्जे पाल को किसी अपराद में दंडित व्यक्ति की सजा माप करने इस्तगित करने और कम करने का अधिकार है क्या वे मिर्तु दंडाविस्ट को भी माप कर सकता है नहीं option B right answer यानी नहीं question number 94 question number 93 दोस्तो 93 कि विधान मंडल द्वारा पारित किसी विदेहक के संदर में राज्जापाल क्या निर्ने ले सकता है उप्रुख सभी यानि इने उप्रुख सभी निर्ने ले सकता है question number 94 राज्जापाल निर्ने खिति मैंसे किन विशेयों से संब्रुख सकता है उप्रुख दोनों संपत्ति के अनिवारे रूप से हस्तागत करने में उच्छ नया लग सकती के अल्पिक्राण करने में यानि option C right answer यानि उप्रुख दोनों कोशे में 95 राज्जापाल दॉआरा जारी किये गये अध्यादेश का क्या वही प्रकेरिया होती है जो राश्ट्रपदी दूरा जारी कि ये जानेवाले अध्याद्येशों का होता है हां ओफ्टान नाज़े पाल राश्ट्रपति को राज़े में सम्मेदान के विफलता है कि संवंध में परिशूत कर राश्ट्रपति सासनलाग कर सकता है कोश नमबर 97 का सम्मिदान ने उच्छ नियाल लेक मैं जज्जों की संक्या तया नहीं की ऑप्शन ए राइट आंसर 98 उच्छ नियालनों के गठन से सम्मधिय अनुच्छत है 216 99 क्या संसद दो या दो से अधिक संग साथित शेत्रों के लिए एक ही उच्छ नियाल की स्थापना कर सकती है और ऑप्शन ए राइट आंसर हां क्या को सिंफ्ट संब्स हंड्र उच्छ नियालना में नियादीश के पद परने एक होने के लिए कि आरहता होने के लिए उप्रूट सबी यानि यह सभी अरहता यानि होनी चाहिए कोश्य नमबर 101 उच्छ नियाल्य में बकाया कार्राइक को नियुक्ताने के लिए राष्टपति अपना नियाधीस की नियुक्ति अधिक चे अधिक कितने समय के लिए कर सकता है है option c right answer नहीं 202 उच्छ नियाल्य केस नियुक्ति के लिए राष्ट निव्लिकित मैंसे किस से प्रामर्द करता है उफ्रुक्त शभी दोस्तों इना पढ़र ले न फॉस सभी है कौनकौन से प्रामर्द कर था ठीक है कोशनमा 101 एकसो 17 कोश्य नमर 103 साबित कदाचार या असमार्ता के आधार पर उच्छ नियारले के नियादिसों को पत से कौन हटा सकता है ऑप्शन डी संसेद्वारा समाविदन पर राष्ट पती का उच्छ नियारले को प्रारमभिक और अपेलिय अच्छ तरदिकार दोन प्राप्त हैं कोश्य नमर 105 मौलिक अधिकारों को लागू करने है अथवा अतिक्रम करने के मामलों में उच्छ नियारले निम्ली खित्मे से किस प्रिकार का आदे जारी कर सकता है उप्रुक्त सबी परमादेश प्रिटी से द्वन्दी प्रित्रक्षी करना अधिकार प्रक्षा कोशन नमबर 106 कोशन नमबर 106 अच्छ नियाल्य की न्यादीश के पर नुक्त होने वाली पहली महिला कौन थी अन्डा चंडे कौन अंडा चंडे 107 उच्छ नियाल्य का न्यादीश अपना त्याग पति की सोंपता है राष्ट पति को ओप्षन बी राइट आंसर 107 का ओप्षन बी 108 उच्छ नियाल्य के न्यादीश सों की सिवान निवरत होने की आयू क्या है 62 वर्स कोशन नमबर 108 का सी 109 किस संसोदन द्वारा उच्छ नियाल्य के न्यादीशों की आयू 60 से बढ़ा कर 62 की गई पंद्रहवा संसोदन 110 उच्छ नियाल्य के किसी न्यादीश की आयू 266 पर किसका विनिश अंतिम होगा इसका अंसर ऑप्षन भारत के मुखे न्यायमूर्ती से प्रामर्स की सब्सक्राइब से समयनित अनुच्छ निश्च है 219 और सिराइट अंसर एक सो बार है कि उच्छ नियाल्य कि न्यादीश की को शपत कों दिलाता है राजयपाल आप्षन विराइट आंसर एक सो तेरे कार्रेकारी मुखे नायमूर्ती की न्यूक्ति संविदान के किस सब्सक्राइब करता है तो बहन उच्छे 222 के तहट किसकी सलाय के लिए लेने के लिए बात दे है और संसी भारत के मुक्खे न्यादीश कोश्च नमबर 119 कि निम्लिकित में से कौन सा अधिकार उच्छ न्यादीश के अधिकार छेतर के अंदर गत नहीं आता ऑप्सट बी यह राष्टपती के निर्वाचन में उठे विवादों का निर्णे दे सकता है कोश्च नमबर 120 कि उच्छ न्यादीश कि स्वाधिक्रत राज्य छेतरों में आदेश या रिट जारी करने की सकती समीदान की किसन उच्छ से समझीत है आर्टिकल बी आर्टिकल 227 में 121 उच्छ न्यादीश हो सकता है दो राज्यों के केंद साथ पिर्दिशों के लिए समीद उच्छ न्यादीश नमबर 122 दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्छ न्यादीश होगा न्यादीश की स्थापना किसन समझीत है आर्टिकल 231 से यानि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्छ न्यादीश की स्थापना अनुच्छ 231 सम्मनित है यानि ऑप्शन ए राइट आंसर एक सो तेईस अधिनस्त नियायल्यों के लिए नियंत्रण का पूर्ण अधिकार किसको है इसका आंसर है ऑप्शन सी उच्छ नियायल्य को 24 अधिनस नियायल्यों के नियायदीसों की नियक्ति कौन करता है राजजयिपाल किसके परामर्श में आप्सटों यहते हमारे पार्ट 2 के कोशन अब चलते हैं पार्ट 3 पर ठीक है दोस्तों पार्ट 3 पर यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को जलर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें पार्ट 3 का नाम है उत्तर प्रप्र हम आपको सॉल्ब कराएंगे और कोड है आपका 471 चार सो एक एक ठीक है दोस्तों चलिए कोशिंग तरफ चलते हैं फटाफट देखते चलेंगे बहुत जल्दी स्पीड से इस प्रकड़ेंगे दोस्तों कोशिंगर फर्स्ट सन 1950 से पहले उत्तर प्रप्रदेश को निम्रे कितमे से किस नाम से जाना जाता था इसका अंसर ऑप्शन ए संयुक्ट प्रांथ तू जन संक्या के दिरश्टी से भारत का सबसे वड़ा राज्या उत्तर प्रदेश है तीन अखिल भारत किसान सभा का पिठाम दीवेशन कहां हुआ लखनव में चार हिंदुस्तान रिपब्लिक संगठन की इस्ता अपना की गई थी कानपुर में यानि ऑप्शन ए कोशन पांच बावा राम चंदर ने किसानों को आंदोलन कहां इसका अंसर ऑप्शन ए अब अवाद में सिक्स पाई से इलाहवाद में अठार्शत्तावन के संगराम का नेता कौन था मौलवी लियाकत अलि साथ वह इस्ट्रिय जिसका सम्मन्द भगवान बोद्र के जीवन की गटनाव से नहीं रहा कौन सा इसका ऊप्सन सी सांची से इनका सम्मन्द नहीं रहा कोश नमबर 7 का वी कोश नमबर 8 निम्लिक इतर पिर्देश की स्थान पर हर्सबर्दन में बहुत महासमयलन का उप्सन प्रियाग में कोश्ठ नमर 9 कोश्य नमर 9 उतर पिर्देश के समय समय पर दिये गए नामों को समय नामों को पूट के उत्तर प्राप्त करें यानि चार तीन दो एक जाने ओप्सन सी राइट आंसर इसका यानि उत्तर पश्रिम प्रांथ यानि उत्तर पश्रिम प्रांथ एक का है यह यानि 1836 और ऑबद सन्युद्ः प्रांथ इसका है तीन उन्निशंत्र ञायत्तर प्रांथ ृत्तर पंध्देश निसंस पचास ठीक है दोस्तों चले अगले तरब आघ्षैर की सिकंदर लोदी ने आगरा सहर की स्थाप्रा सिकंदर लोदी ने हर्ष बदन ने दो महान धार्मिक सम्मिलेनों का आई जोन कहा किया तो इसका अंसर ओप्शन ए कन्योज और प्रियाग कन्योज और प्रियाग कुशिन गर बड़तमार कुशिन गर किसकी रायदानी है मलोकी कोशिनगर में कोशिन नमबर 14 महात्मा बुद्ध का जन्म कहा हुआ लुंबनी में 15 नमबर 1888 को महरानी घोषनापत्र का विलावाद में किसने पढ़का सुनाया लाड के निनने कोशिन नमबर 15 का बी कोशिन नमबर 16 कानपूर शणयन मुकदमा किस अंदूलन की निता के विरुद्धा शाम्यवादिन अंदूलन शत्तर चोरी चोरा कान पांच फरवरी 1922 को चोरी चोरा कान जो घटना घटी वो 5 फरवरी 1922 को पांच फरवरी 1922 को अठारे उत्तर पिरदेश के किस सहर को सलतनत काल में पूर्ब का सिराज कहा जाता है जॉनपुर को ऑप्शन डी राइज आंसर ऑप्शन डी जॉनपुर 19 काकोरी सडेंद केस हुआ 1925 में ऑप्शन डी राइज आंसर कोशन नमर 20 सारणात का प्राचिन नाम क्या था ? इसान पत्तन, सान इसा पत नम अ इसान, इसापन으 ओद दोस्तों इए इसापत्न इसापत्तन इसापत्तन थे दोस्तों स्नौरी इस पत्तन और भी मृगदाव यानि सारणाथ का प्राचिन नाम इसापत्तन और मिरकदाव कोश्ण में 21 जौनपूर नगर किसकी सिमर्टी में इस्ताफित क्या गया मुहम्मद बिन तुगलक 22 निमली खित मैंसे किस इस्थानों की तीर्ट यातर असुक ने नहीं की अयोद्धा और हरिद्वार की 23 टोप्रा शाहरंपूर तथा मेरट के असुक इस्तम लेकों को दिली कौन लाया फ्रोज्षा है 2857 के परितम सतंत्ता अंदुलर में बरेलिक किस ने नित्तव किया खान बहादूर ऑफशन ए खान बहादूर टॉन्टिफाइब निम्लेकित मैंसे कौन अठार सतावन के पिर्थम सतनता अंदुलन से संबंदित नहीं था उधम सिंग ओप्शन सी टॉन्टिशिक उत्तर पिर्देश बिधान सभा के पिर्थम अध्यक्ष थे पुर्शुत्तम दास टंडन कोशे नंबर टॉन्टिशेवन कोशे नंबर टॉन्टिशेवन उत्तर पिर्देश का नाम संहीवत्प्रांथ से कब परिवर्थत कर उत्तर पिर्देश क्या गया 1950 में टॉन्टिएट हिंदुों के आराध्य भगवान ड्राम का उत्तर पिर्देश के किश जिले से संबंद माना जाता है फ्यजाबास से टॉन्टिशन नमलिकित मैंसे कौन सा राजनित दल उत्तर पिर्देश से सक्क्रिये मैं संक्रिये नहीं है मुनित कंडम कोशन नमर तीज राजनित का आधर होने के बजार जाती उसको पिरभायत करने वाला एक तत्व है यह कथन किसका है हेरल गोल्ड का हेरल गोल्ड का थाटीवन उत्तर पिर्देश में गरीवी को दूर करने के लिए योजना नमलिकित मैंसे किस दसक में प्रारम हुई सत्तर के दसक में ऑप्सन सी थाटीटू नमलिकित मैंसे कौन सा बड़्च अन्तोध्य कारेकरम से सम्भनित है ऑप्सन सी सन 1978 से इस नमलिकित मैंसे कौन राज्य राजनती से जुड़ा हुआ नहीं है इसका अंसर ऑप्सन विकास वाद थाटीफूर उत्तर पिर्देश में कितने पिर्देश चंसंगे गाहों में निवास करती है लगवा अस्ती पिर्दीशत कि माड़ोन है थाटीफं कमक छू प्सकौन् मोग छूट्री विकास कारेकरम का प्रयारम हुआ निश्य सो प्चैतर थी तर्टीश उत्तर प्रिदेश पहली वार राष्ट्य उत्तर प्रिदेश में दो उत्तर पिर्देश सिपोजिन इसमें पार्ट थ्री में पार्ट फूर्थ की तरफ चलते हैं तो दोस्तों इसका नाम है दानिति दल और निरवाचन की राजनिति राष्ट्र दल द्राव सम्हूं है दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ राजनिती दल निम्लिक खित्मेंसे किसके लिए जरूरी है लोक तंत्र के लिए तू निम्लिक खित्मेंसे कौन दलों की उत्पत्ति का आधार नहीं है बेवसाइक आधार थ्री निम्लिक खित्मेंसे कौन राजनिती दल से समझें नहीं है अराजक्तावादी C, ceramic dal को समाजवादी निती में विश्वास है Q5, रूड़ी बादी दल को पहली इस्तिती में परिवत नहीं करने में विश्वास है सामय बादी दल को एक हिंसक किरांती और सर्वाहरा वर्ग तानासाही सासन विष्टा की सितावन में विश्वास है Q7, समाजवादी दल को उत्पादत और वित्रण पर राजन इन्तरण हो में विश्वास है 8, राजनी दल की सपलता के लिए आफसक है लोकतंत्र 9, बहुत से लोग समाज की पिछली बातों को आधर्स मानते हैं और उनको अबापस लाने चाहते हैं ऐसे लोग को कहते हैं पिर्टी क्रियाबादी कहते हैं कोशन नमबर 9 का डी 10, निम्लिकित में से कौन सा कथन राजनीती दल के कारें से समंधर नहीं है इसका अंसर ऑपसन बी राजनीत दल कारखानों और धोगों को चलाने में साहता करता है यानि यह नहीं है ठीक है इलेबन दो दल राश्टर सुक और कर्टबे के लिए एनिक दलों की तुल्ला में अच्छे होते हैं यह किसने कहा प्रोप्रिसर फाइनर ने ट्वेल निम्ली खितमें से कौन सा राजनीत दल का गुर्ण नहीं है तो इसका अंसर ऑपसन डी ब्रोधी दल के रूप में राजनीती दल सरकार की निर्मकुष्टा को प्रुत्साहिक करते हैं तेरे दल्य प्रणाली के दोसों में से कौन सा कथन सही नहीं है इसका अंसर ऑपसन बी दलों के स्वार्थी प्रचार से राष्टे हितों को लाब पहुचाता है कोशन नमबर 14 प्रृति क्रिया वादी राजनीती दल को ऑपसन डी प्राजनीती दल को पूर इस्थिति में ल की दख्रकाव में बिश्वास हैं अपसन डी राइट आंसर स्वल है कि भारते राष्टा कंग्रेस की अठापना 1885 में हुए भारते जंता पारिटी का गठन 1908 में हुआ बार्त कॉनुनिसटच पायरड़ी की स्थापना इनिस्सु पस्चिस में हुए भार्त कॉमुनिस्टच पायरड़ी में फूट पड़ी ona सुच पेन निम्ली कित्में से कौन सी राय॥ regla पार्टी नहीं है समाजवादी पार्टी कोशन नमबर 21 बियास पी भुजन समाज पार्टी के संस्था पक्तिक कासी राम 22 दुदली पद्धिती ऑफशन डी ग्रेट वुदिटन देता सहीं तो राज अमरिका में है दुदली पद्धिती का अर्थ है किसी देश में बहाँ पर पूस्टन लिए प्रणाली किसमे नहीं पाई जाती है आपशन डी नेपाल में दल्य प्रणाली तीन पिर्कार की हो सकती है 26 बहुदल्य प्रणाली निम्रिक कितमें से किसमें नहीं पाई जाती हैं अमरीका में 27 भारत में बहुदल्य प्रतिती है बहुदल्य और दुदल्य प्रणाली समाने तर पाई जाती है डालना चाहती है कोशन नमबर कोशन नमबर 30 यानि निम्लिकित में से कौन सा दवाव समुह नहीं है लोगतांत्रिक समाज़िक समाजवादिक कांग्रेस दवाव समुह दवाव विधीश से अपना कार्य करवाते हैं और दवाव गुट सबसे अधिक कारशील हैं USA में कोशन नमबर 33 दवाव समुह के उत्पत्ति का संमानत से रहता है दवाव समुह को तेड़ते सदन कहना किसने सुरू किया फाइनर ने किसने फाइनर ने कोशे नम्बर 35 अ होगा जहां राजनिती दल से मजबूत है वहां दवाव समुह का मुख्या उद्देश से क्या है मंत्री शासंदिकारियों और बिधायकों पर विभिन तरीकों से दवाव डालकर अपना कारे निकलबाना होता है 39 दवाव समुह किस प्रकार के संगठन है यह व्यापक चरित्र के संगठन है इनमें व्यावसाई मजदूर चर्च आदी अनेक सामिल हो समुह सामिल है 40 एक हिट समुह दवाव में कब परिवर्टन हो जाता है इसका अंसर ऑप्संटी जब यह सरकार पर अपने सदस्यों के हिट में अधिनियम बनाने का दवाव डालता है सभी दवाव समुह के परिवर्टी कैसी होती है कुछ इस्ताई और कुछ एस्ताई 42 दवाव समुह का मुख्य उद्देश से अपने वर्ग से संबनित है दवाव समुह राजनित दलों से भिन्न होते हैं चुनाव जीत कर असत्ता प्राप करना नहीं चाहते कोशन नमबर 44 सामानत दवाव समुह सभी प्रिकार के संगों या समुह का निर्मा करते हैं जैसे सामाजिक आर्थिक धार्मिक व्यवसाई रोजगारों और किसानों सेरेमिक स्वेचिक छित रादी 45 जाजनेती दलों का मुख्य उद्देश से सत्य प्राप्त करना है जबकि दवाव समुह का मुख्य उद्देश से अपने बर्ग के हितों को लाब पहुंचाना कोशन नमबर 46 निम्लिक्त में से कौन सा कथन गलत नहीं है गलत नहीं है दवाव समुह दवआ जोब में संपन करने और मिशेटर प्रतिनिदृत की दूर कर देता किसका कतन है यह कतन दोस्तों कि वी ओ का किसको दी ओ का ऑफ्सन डी राइट आंसर लोबी का आर्थ है लोगों का एक समुहन जो किसी विध्यक को पास करवाने या उसका विरोध करने के लिए रखा जाता है को समा फोर्टी नाइन लोग निम्लिकित मैंसे कौन सा द्वाव समंदित नहीं है नहीं है राष्ट्र निर्माता व संस्ता है यह बाव समुहन बढ़े गराने के दुखपतियों तथा दूसरे संगठन के हैं जो अपने अपने प्रभावों से मंत्रियों बिधान मंडलों और सासना दिकारियों को पिरभाइद कर अपना कार्य निकल वाते हैं ओप्शन सी कोशन नमर 52 भारत में चीनी लावी का सम्मंद सामय बादि दल मार्क्सवादी से हैं 53 हिंदु मजदूर सभा समाज बादियों का पिरभाव है 54 निर्वाचन मंडल कहा जाता है मतदाताओं के पूर्व समुह को 55 मतदिकार समंदित प्राकर्टि अधिकारों के संध्धान्त का समर्थन क्या रूसो मिलवे मांटेश क्यों 56 प्रोफेसर सेफड ने मतदिकार के संध्ध में लिख क्या है इन सभी सिध्धान्तों का जनजाते सिध्धान्त सामंति सिध्धान्त और नेतिक सिध्धान्त यानि इन सभी का 57 सार बहुमिक्स वैक्स मतदिकार सासन की आफसत सट के रूप में जाना जाता है के वल लोकतंत्र की 58 पिट्टेक्ष निर्वाचन पद्दिती की पिरमुक्व सेष्टा है क्या है विविन उम्मि से बंचित कर सकता है और अपने देश की राजनिती सरनाचन तता इथियार की पिर्भाव को बदल सकता है यही तथे लोगतंत्र का सार और आधार है या कतनकिसका डाक्टर सुवास का स्यपका साथ एपर्टेक्स निर्वाचन की पिरमुक्व सेष्टा है क्या है खृष्ट भूर्ष नूमबर स्टीवन बहु शंक्यक निर्वाचन में उच्त्र पिर्णुधित्व प्रत्त होता है अल्फ संक्यकों में ठीक है अल्व संक्यों को को सिस्टिटू अनुपातिक पिर्णुधित्प्रणाली की पिरमुक्विसेश्था है क्या है उपरोटस अधिक लोगतंत्रिय बहुमत की निरंग कुष्टा का कोई वह नहीं सभी बर्गों का उचित प्रतिनी रित्म और राइट आंसर शृष्ष्टी थिरी वही मत का वास्त्विक मत होता है जो कल्यान की भावना के से प्रिरित हो या कतन किसका है डाक्टर वैनी प्रचाद कोशन नमबर 64 जनता की आवाज ही परमात्मा की आवाज है इसका अंसर है सर हैनरी मेंने कतन काह था भारत के मुख्य निर्वाचन आयुथ के नियुक्ति कौन करता है राश्टा-पति मुख्य निर्वाचन आयुथ के पत का निर्मार किस ने क्या मंत्री मंदल के आदेशने 67 मुखे निर्वाचन आयुक्त को उसके पत से कौन हटा सकता है राष्ट पत संसत की स्विकर्टी से कोश्चनबर 68 अन्य निर्वाचन आयुक्तों को उनके पत से राष्ट पति किसके परामार से अठा सकता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त के 69 भारते समिदान के किस अनुच्छेत में कहा गया है कि निर्वाचन आयुक्त का मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों से जितने राष्टपती समय समय पर नियत करें मिलकर वनेगा 324 के सेकिंड में सत्तर मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पसे किस कारण से हटाया जा सकता है और संडी उसके दुराचन या आयुग्यता के सावित हो जाने पर कोशन नमबर सेवंटीवन मुखे निर्वाचन आयूत को उसके पद से उसी रिती से और उनी आधारों पर ही हटाया जाएगा जिस रिती से और जिन आधारों पर इन में किन को हटाया जाता है उच नियाले के नियादीज को उच नियाले के नियादीज को 72. क्या अन्य निर्वाचन आयुक्तों के पदों को राष्टपती द्वारत समाप्त किया जा सकता है हाँ, option right answer 73. क्या मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ती के बाद उसकी सेवा की सर्टों में उसके अलाहवकारी कोई परिवर्तन किया जा सकता है 74. निर्वाचन आयुक्तों के लिए निर्वाचन आयुक्तों के परिशीमन करना यानि option right answer 76. अन्य निर्वाचन आयुक्तों को कोन नियुक्त करता है राश्टपती 77. कितने अन्य निर्वाचन आयुक्त में नियुक्त किया जा सकते है इसका answer option D. कोई संक्या निर्वाचन आयुक्त में अन्य उतने निर्वाचन आयुक्त किया जा सकते है जितने राष्टपती समय समय पर नियत करें गोशन नमबर 77 का दी आंसर कोशन नमबर 78 क्या अन्य निर्वाचन आयुक्तों के पदों को राष्टपती द्वारा समाप्त क्या जा सकता है ओप्सन ए हां 79 के राष्टपति द्वारे निर्वाचन आयुतकों के पद समाप्ति के आदेश को SS धनुवा बना भारत संग के मामले में दिये गए निर्णे के अनुशार चिनोति दी जा सकती है कोशन नमबर 80 के लिए निर्वाचन के श्पदिति द्वारा होता है इसका अंसर आप्शन ए व्यास्कमत अदिकार 81 समिदान के किसन उच्छेत की धाराच्छे में यह कहा गया है कि मुख्य चुनाम आयुक्त को सरकार के करम चारी वद्द मांगने और प्रवाप्त करने का 84 बहुस सदस्य निर्वाचन आयो का पिर्योग भारत में पहली बार कव क्या गया उनिस सो एक्यानमे में कोशन नमबर 83 भारती है समिदान के किसन उच्छेत कि संसोदन अधिनयम के द्वारा संसद वे राज्य विद्धन मंडल की निर्वाचन में भाग लेने के लिए मतद करता हूं कि आयो सी में 21 वर्ष से गटाकर 18 वर्ष कर दी गए 61 समिदान संसोदन ऑप्शन ए भारत में चुनाव सुदार की सिपारिज करता है कौन चुनाव आयोग 85 चुनाव सुदार के लिए गठित प्रमुक समिती है कौन है तार कुंडे समिती दिनेज गोश्वामी समि यानि उप्रोग सभी ऑप्शन डी राइट आंसर यानि उप्रोग सभी कोशन नमबर 86 निम्लिकित में से कौन से चुनाव सुदार के लिए दिसा निर्देश चुनाव आयोग द्वारा किया जाते हैं उप्रोग सभी दोस्तों इनको पढ़ लेना यह तीनों ठीक है यानि उप्रोग सभी के द्वारा चुनाव आयोग द्वारा निर्देश दिये जाएंगे कोशन नमबर 87 भारत में चुनाव में राजनितिकों द्वारा हिंसा के बल पर बिजे होने की प्रिवर्टी बड़ी इस में सुदार के लिए आप सके उप्रोग सभी ठीक है दोस्तों चार कीजिए यानि इसका अंसर ऑप्सण डी यानि केवल तीन निर्वाचन आयोग माननेत्ता प्राप्त राजनितिक दल के विभाजन विले से संब्दित विवाद नुप्ताता है 89 किसी राजनिति दल को छेत्रिय दल के रूप में मानता दी जाती है यह यदि ओप्सण सी यदि लोग सभा वह लोग सभा अथवा बिधान सभा चुनाम में आठ पर तीसे बोर्ट प्राप्त करता है यानि ओप्सण सी राइट आंसर नब्भ है राज्य बिधान मंडलों के निर्वाचन हेतु सिद्धानतों में सामिल है यानि ओप्सण डी यह सभी यानि एक दो तीन चार यानि यह सभी है ठीक है किसमें बिधान मंडलों में निर्वाचन हेतु सिद्धानतों में सामिल है 92 निम्रीखित में से कौन सा चेत्राइडिक दल है यानि अकाली दल option D right answer 92 निम्रीखित में से दल या व्यवस्ता किसे एक व्यापक व्यवस्ता का अंग है इसका answer option C, राजनीतिक व्यवस्ता 93 निम्रिकित में से कौन एक दल बदल कानून निरोद में आच्छा दीत नहीं है इसका आंसर ऑप्सन बी किसी दल में विभिन चरणों से में बड़े पेमाने पर दल बदल ठीक है दोस्तो कोशन नमबर 94 राष्ट मत दाता दिवस मना जाता है 25 जनवरी को ऑप्सन बी राइट कैना और निम्रिकित में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मानता प्रदान करता है ऑप्सन बी भारत का निर्वाचन आयोग 96 संसत के सदस्चे की निरहरतां से सब्सक्राइब करेगा इसका अंसर ऑप्शन भी भारत के निर्वाचन आयोग की भारत के निर्वाचन आयोग की कोश्ट नमबर नाइनटी शेवन आंत्रिक दल ये लोगतंत्र का उप्योग होता है इसका अंसर ऑप्शन सी दल का आंत्रिक चुनाव जो दल के पतादिकारियों के चेह नहीं तो समय समय पर हो कोश्ट नमबर नाइनटी येट नीचे दिये गए वक्तबत दिये गए है ठीक है यानि ओप्शन इसका है सी एस अत्यापर आर गलत है ये क्या है चुनाव की गोश्टन होती ही राजने दलों को आदर्ज आचार सहीता का पालन करना होता है यानि ये ठीक है लेकिन आर गलत है आदर्स आचार सहीता के संसद ने अधिनियम क्या था यानि ये गलत है ये ठीक है एक कोशे नंबर में वर्णन क्या इसका अंसर ऑप्शन भी रजनी को ठारी सो निम्लिक्षित में से किसे एक दवाब समय माना जाता है मजदूर संके सदस्य ठीक है कोशे नंबर एक सो एक निम्लिक्षित भक्तमों पर विचार कीजिए और नीचे दिये गए कोशे सही उत्तर चुनिये यानि ए और आर दोनों सत्य है पर आर एका आर कथन एका सही इस्परश्टिकरन नहीं है यानि भायत में लिकित सम्मिदान ये ठीक है लेकिन सक्ति साल छेत्रे दलों का एक आर एका सही इस्परश्टिकरन नहीं है एक सो दो दिनेश गोष्वामी समितिका सम्मंध था निर्वाचन सुदारों से कोशे नंबर एक सो तीन अनुपातिक प्रतिन दित की विवहस्ता निर्वाचन किर्यार प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है इसका अंसर आप्शन डी अल्व संक्यत अल्व संक्यर को कोश्य नंबर एक सो चार निम्लिक धित में से दल बदल विरोदी विदेग के सम्मंध में क्या सत्य नहीं है इसका अन्सर आप्शन डी लोग सवा के सवापति को अनहर्थ नहीं ठहरा यह ठेराय जाएगा यदि वह बाद में किसी अन्य राजनी दल का सदस्य बन जाता है एक सो पाँच बोटर वेरीफायवल पेपर आड़िट ट्रेवल वी वी पैट पी एटी वी वी पी एटी के संदर में निम्ले कत्रों पर बिचार कीजिए दोस्तों एगर वी वी पी एटी की फुल फॉम आजा तो वोटर वेरीफायवल पेपर आड़िट ट्रेल ठीक है तो इसका अंसर ऑप्शन डी ने तो एक नहीं दो यानि कि ये कोई भी ठीक नहीं है कोशे नंबर एक सुच्छे निम्ले कित में से कौन सा कारग चुनाओं में मतदान विवार को पिरवायत करते हैं इसका अंसर एक दो तीन चेत्रेता सामाजगा अर्थिक कारग और धन इवन बहु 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 वल कोशे नंबर एक सुच्छ नंबर एक सुच्छ क्या निम्ले कित में से किन समितियों निर्वाचन सुदारों पर रिपोर्ट प्रिस्दूत की है किसी संसद्य दल अथवा गुट को मानने ता प्राप्त करते समय लोक्सवा अध्यक्स द्वारा निम्रिय खिर किन सिद्धान्तों पर ध्यान दिया जाता है तो इसका अंसर ऑप्सन केवल एक और तीन एक और तीन ठीक है ऐसे सद्धियों का संग जिनका संसद्य कार्यका एक विशिष्ट कार्यक्रम हो यानि ऑप्सन सी राइट आंसर एक सो नो भारतिय निर्वाचन आयो के अनुसर एक राश्टिय दल के रूप में मानने होने के लिए एक राजनिति दल्का कितने राज्यों में मानने अप्रप्र राजनिति दल्के रूप में होना आफ सकwerk है कम से कम चार राज्चे एक सो ग्यार है 110 भारत में निर्वाचन के संदर में बी वी पी एटी का सही पूरा सब दुरूप में से कौन सा है वोटर वेरिफायवल पेपर ओडिट ट्रेल यानि ऑप्शन सी राइट आंसर कोशी नंबर एक सो ग्यार है अधर के आधार पर century K आईयोग अधार के अधार निमले खित्म में से कौन साहीए नहीं है इसका अंसर हो अप्शन भारत के निर्वाचन आ। को निर्दिशिट किये जाते हैं इसका आंसर है ओप्सन डी कोश्य नंबर 112 है निमलेखित मैं से किन सब्सक्राइब करने को पूरा करने करके राइनी दल एक राश्ट्राइब के दरजे का दावा कर सकता है इसका आंसर है दोस्तों देखते नीचे क्या है केवल एक और दो या प्रद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् किवार एक और दो लिए हैं दोस्तों है अब चप्टर पांच पर ये चेप्टर पांच हिए का नाम तर्प्रिदेश में इस्थानिय प्रिशासन पंचायत है त्याम आने वाली समझ्षा चलिए दोस्तों फटा पर देखत हैं दो छफं़ पर दैंगinenbychnet कुष no कि पंचायती राज विवस्ता के लिए सुजाब किस बढ़ दिया उन्य सो सत्तावन असुक महता समीती कि स्थापना किस बढ़ से पंचायती राज विवस्ता के अंतरगत किया जाता है तेहतरवा और संसी राइट आंसर राजव गांदी नई पंचायती राज विवस्ता के अंतरगत सरप्रतम किस राज्ये में 1994 में इश्वी में चुनाव कराया गया मध्य पिर्देश में आठ पंचायती राज विवस्ता के अंतरगत किसके लिए आरक्षण की विवस्ता नहीं की गई इसका अंसर ऑप्शन डी गरीव वर्ग दस जिला परिशत की कार्रेव विदी किस वितिती से निर्दायत की जाती है प्रिथम वैठक की निर्दार दिती से इलेवर्ण सरपंच को हटाने के लिए निम्लिकिन के दुवारा अविस्वास प्रिश्ता दिया जाएगा गिराम पंचायतों के सदस्यों दौरा कोशन नमबर ट्वैल पंचायती राज संस्ताओं में इसकारे किसी तर से न्यून इस्तरकार नहीं होगा इसका अंसर ऑफ्षन डी उप समहार्ता उप समहार्ता यानि ऑफ्षन डी राइट आंसर चौदे पंचाती पंचाय समिती की विश्यस वैठक बुलाने के लिए कितने सदस्यों का लिखित निवेशन आफसक है इसका अंस अंसर ऑफ्षन ए मतदाताओं द्वारा सीदे चुनाव से सोले गिराम पंचायत की वैठक के लिए गणपूर्ती सदस्यों की संख्या कुल संख्या की कितनी होगी आधी ऑफ्षन ए राइट आंसर पांच सत्रे कोश्य नमबर सत्रे गिराम पंचायतियों की स्तापना की घो और निश भारत में नगरपाली काओं का जनक का किसे कहा जाता है इसका अगरपाली काओं के कार्जों कि जांच न्यायाया राइड त्वारा करवाना ट्वीट टॉन टी के लिए किस वर्ट सुजाव दिया इसका अंसर ऑप्शन ए ऑप्शन सी 1951 यानि 1951 ठीक है दोस्तों कि नगर पालिकाओं के अनिवार कार्डियों में कौन सा नहीं आता इसका अंसर ऑप्शन ए जाते जात की विवस्ता 23 नगर पालिकाओं परिशत कितने वहुमत से अध्धक्ष को पच्यूत कर सकती है दोत्याई वहुमत से 24 नगर पालिका परिशत की सदस्तित्ता के लिए किसी उम्मिदवार को निम्रिकित में से कौन सी सर्थ पूरी करना जरूर नहीं है उप्शन ए उसे किसी भासा का ग्यान होना जरूर नहीं ह आउप्सन ए राइट आंसर टॉन्टी फाइब नगर पालिका चुनाओं के मतदान करने के लिए मतदाता की आयू कम से कम होनी चाहिए 18 वार्ट आउप्सन डी राइट आंसर कोशन नंबर टॉन्टीशिक्स किसी नगर पालिका परिशत की संक्या कितनी हो सकती है दस से ब्य लांता प्राइड की गई इक्यानवा को जो कि कोम इस्थान सासन को उपरोग सभी यानि यह ठीक है ठीक है इस्थानसासन को पर राज्य का नियंत्र कितने पिरकार का ओप्षण सी राइट आंसर दोस्तों फटा फटाफट देखते चलंग कि काफी हो गया थाटीवन इस्थाने संस्ताओं कि किर्थगयों के वर्ग हो सकते हैं दोनों ए और भी जनता की प्रित्यक्स सीवां कि अंतर का स्थाने सरकार से संबन्धित है इसका आंसर आउप्सण डी उप्रूक्ट अभी दोस्तों ने पढ़ ले ना कोशन नमर्ट 34 निम्लिखित मैंसे कौन सा इस्थाने स्वासाचन का लाव नहीं है तो इसका आंसर इस से प्रिसाचन में गिराबट आती है 35. निम्लिकित में से कौन सा कारक है जिसके आधार पर इस्थाने सासन राज्य सरकार पर लगातार निर्भर्क होता जा रहा है क्या इस्थाने निकाय कर्ज ले सकते हैं क्या परिवर्तन आया तो इसका अंसर ऑप्सन भी यह अधिक से अधिक राज्य सासन पर निर्भर हो गए ऑप्सन भी राइट आंसर कोश्ण नम्बर 38 निम्लिकित में से कौन इस्थाने संस्थाओं की आय के सादन नहीं है आय निर्यात कर यह नहीं है कोश्ण नम्बर 39 इस्थाने सरकारों को इस्थाने हितों के ही बिसे दिये जाते हैं ऑप्सन भी राइट आंसर 41 इस्थाने सासन का आर्थ है इस्थाने चेतरों का प्रशासन भहां से निर्वाचन बिटी निद्रियों के द्वारा चलाए जाएं कोश्ण नम्बर 42 इस्थाने सासन किस प्रका होती हैं इसका अंसर ऑप्शन ए कानून के द्वारा फोर्टिफोर पंचायती विष्टा का मूल उद्देश से क्या सुनुशित करना है इसका अंसर है दोस्तों ऑफ्शन एक और तीन यानि ओप्शन सी विकास में जन भागिदारी और लोक तांत्रिक विकेंद्रिकर्ण कोशिन नमबर फूर्टिफाइव तेहतर में समीदा संसुता अदिन्यम उन्निस तुबान में जिसका लक्षे देश में पंचायती राज संस्ताव को बढ़ावा देना है निम समिति का गठन और तोस्टो सोरी इसका है दो और तीन राज्य चुनाव आयोग संस्ताव कराएगा और राज्य वितायों की स्तापना यानि यह ठीक है एक दो और तीन कोशन नमबर फूर्टिफिक यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधी के अंदर निर्वाचन करना अनिवार रहे इसका अंसर उप्शन सी छह माहा है फूर्टी सेवन है यदि पंचायत इराज संस्ताओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थान सीटों के संदर मनिम्लिकित में से कौन सा कथन सही है इसका अंसर उप्शन एक एवल एक इसका प्रावदन सम्मिदान के अनु आफिस्ताव प्रिष्टूत क्या गया झिसलिए सथैन सोयसाजन का मेगनखर आ गाता है यह और के द्वार्ट पिस्तूत क्या गया आपकْ Sせ 649 के तह इस अनु शेत के दिए रूप में मानता दी गई आर्टिकल 40 में कोईशन नमर्पचास राज्य सुमुलित पंचायत राज्य से सम्मधि निम्लिक हित्मे से समीतियों और सम्मधि अनुस्वाइब को सुमुलित कीजिए तो इसका अंसरा ऑप्शन स्य्द यानि कि बखल निम्लिक हिंए पंचायत के तिरिष्ट रचे की मांग ठीक है असुक महता समीती यहाए दोस्तो पंचायत के दिस्त्रिष्ट रचे की मांग और ये योजिव समिस फंस्मी पंचायत राजसंस्ताचा को सम्मěदानिक मायता मायता दो दिया जाती है मायता को नुम्बर 51 भारति ये सम्मीदान के त्हटरवे समीदान संसोधन के अंशंदर में नेमली कितमें से कौन सा से कथन सही है तो इसका अंसर ऑप्षन सी के बलें यानि इसमें पंचायतों को सुषासन को संस्था सुविकारत क्या गया कोशन नमर फिप्टी टू भारत में महानगरिया आयोजन आयोजना समीति के संदर मनिमलिकित में कत्रों पर बिचार कीजिए यानि इसका अंसर ऑप्षन सी केवल एक और दो यानि इसका गठन समयदानिक है यह समीति महानगरिया छेतर के लिए विकास योजना को प्रारूप त्यार करती है फिप्टी थिरी भाग नाइन नगर पालिका के किस अनुच्छेत के तहत बित्ते आयोग का गठन समयदान में बढ़नित है कोशन नमर फिप्टी फॉर निमलिकित में से इस्थाने निकायों में आरक्षन से समयदान है इसका अंसर ऑप्षन दी ने तो एक नहीं दो यानि इनमें से कोई नहीं है कोशन नमर फिप्टी फाइब किसंदर्म महिलाओं के आरक्षन से समयदित सत्य कथन का चैन कीजिए इसका अंसर ऑप्षन कि सी एक और दोनों यानि इस्थान आरक्षित रखे जाते हैं एक वड़ा तीन से अधिक इस्थानों के आरक्षन हे तो राज्य विधान मंडल के सक्ति प्रदान की गई है यानि ऑप्षण का सरुटम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह एक पिर्योग लोगतंत्रिक विकेंद्रिक्रण का है यानि ऑप्षण बी राइट आंसर 56 ऑप्षण बी कोशन 57 संसुतन के द्वारा किन किन निकायों को अनिवार्य बनाया गया इसका अंसर ऑप्षण डियान एक दो तीन चार दोस्तों इन चारों को अनिवार्य बनाया गया 58 निम्लिकित मेंसे कौन पंचायत की सरचना के बावत उपबंद करने को अधिक्रत है राज्य का विधान मंडल कोशन 59 संमिदान के निम्लिकित संसुतन मेंसे किसके अंतरगत भारत में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों में 30 पर 30 स्थान आरेक्षचित क्या गया 53 संमिदान संसुतन के अंतरगत ग्राम सभा का अभीप्राय ओप्सन सी ग्राम इस्थर के पंचायत छेतर के निर्वाचन नामा वली में पंजी कितरत लोग 65 निम्लिकित मेंसे कौन पंचायतों के वित्ति को पुनर विलोकन करने के लिए वित्त आयोक का गठन करता है समदित राज्य का राज्यपार 62 पंचायती राज समिती क्या गया राज्य सूची में 63 पंचायती राज्य संस्ता में महिलाओं के लिए आरक्षित इस्तान सीटों के संदर्म में ने बिकित में कौन सा कतन सही है इसका प्रावधान सम्मिदान करनुच्छे 243 में D3 में क्या गया है केबल एक ठीक है यानि केबल एक कोशन नमबर 65 अनुसुची छेत्रों में जिला पंचायत की सक्तियां के विशे में क्या सही है इसका आंसर उप्रूख सभी यानि ये ठीक है 65 भारत में पंचाती राज विश्टा की सिल्पी किसे कहा जाता है बियार महता को बलवंत राय महता को 66 खंड और जिला पंचायतों की सीमा में परिवर्तन की अधिसूसना कौन जारी करता है राज जपाल ऑप्शन ए राइट आंसर 67 हमार सम्मिदान के किस भाग में तीन सोबानों में पंचायत बनाने की परिकल्पना की गई भाग नों में 68 निम्री कत्रों पर विचार कीजिए केवल दो ठीक है यानि पंचायत के समय पूर भंग होने के पश्यात पुनर गठित पंचायत केवल अवसिष्ट समय के लिए ही जारी रहती है 69 भारत में पिर्थिक पंचायत के कारेकाल किस दिनांक से पांच वर्ष तक का होता है अपने पिर्थम अधिवशन के निर्दारिक तो तिति होती है उससे पांच वर्ष का होता है 70 भारत में बिलोक इस्तर पर बनी पंचायत समिती केवल समनवे और परेवेक्षक अधिकारी 71 महत्मा गांधी राष्ट दिर्मार रोजगार गारंट योजना के आयोजना बनाने संपादन करने में की जम्म दारी निम्रिक खत मेंसे किसकी है इसके आंसर ऑप्षन गिराम पंचायत की Q2 सेवंटेटिटू निम्रेखित में से कौन जिला परिशित का अध्यक्ष हो सकता है इसके अपने सदस्यों में CPU निर्वा värचिट इसके अपने सदस्यों मेंसे निर्वा कर देंगे पाड़क नाम समकाल इन प्रिवर्टियां पहचान की राजनिती विकास साथ सन चलिए दोस्तों कोशिंग तरफ चलते हैं पहचान की राजनिती आदारित है इसका अंसर असमिता पर राजनिती दुर्वी करण से जन्म होता है पहचान की राजनिती का पहचान की राजनिती का अदार है जाती वर्ग वहासा यानि यह सबी ऑप्सन डी राइट आंसर चार, किसने गरीवी को अपने विकास मौडल में मुख्य इस्थां दिया रेगनर नर्क से ने पांच विकास पूर्टे एक आर्थी प्रगटना है या कतन ऐसते हैं सिक्स, किसने कहा है कि सामाजी विकास का अर्थ अवस्वरों की समानता है अमरत्य सेन सिवन, विकास का कौन सा सिद्धांत यह पूर कलपना करता है कि परांप्रागत समाजों को विकास वनने हेतु पश्चिमी राष्टों के समान परेच्छेप पक्च का अनुकरण करना पड़ेगा इसका अंसर ऑप्शन सी, आधुनी की करण का सिद्धांत आठ, अमरत्य सेन द्वारा, विकास की व्याक्थ्या में कितने पिरकार के स्वतनतताओं का उल्लिक त्या गया है इसका अंसर ऑप्शन सी, यानि पांच पिरकार की कोशन नंबर नाइन विकास का विश्व व्यास्थ्था का मॉडल किसन ने परतिपाल क्या वाल अरस्टीन, ओप्शन विराइट आंसर, कोशन नंबर टैन, कोशन नंबर टैन, आर्थिक संब्रदी प्राप्त करने के लिए आफसर्ट क्या है आर्थिक विकास, एलेवन आर्थिक विकास से क्या मापतरंड है, राष्ट आयमें ब्रद्धी, पेटी वक्ति आयमें ब्रद्धी, आयका समान बित्रंड, यानि ये सबी, ओप्सन डी, ट्वैल, विकास से तात्रपरक किसी भी पिरकार की प्रगती से है, यह किसने कहा, हाव ह उसने कि ऑप्सन भी राइट आंसर तेरे यह मनुब्रति जिससे मुनाफ़ा बुद्धी संगत डंग से अर्जित क्या जाता है उसे क्या कहते हैं पूंजी वादी कि कोश्य नंबर चौद्ध कि मैक्स वेवर के अनुसार पूंजी वादी के आत्म क्या है प्रोटेस्ट धर्म 15 किवल अर्थ विष्टा की सम्रद्ध के इस्थान पर मानव जीवन की सम्रद्ध बलाने समंद्र परिप्रेच क्या कहलाता है इसका आंसर मानुवे विकास सोले विकास का कौन सा सिध्धान्त विकास सील देशों से समंदित है दोस्तों इसका अंसर ऑप्शन डी यानि उप्रुक्त सभी आधुनी की कराण का सिध्धान केंद्र परिधी का सिध्धान्त वैस्वी कराण एब असंतुलन बिर्मिय का सिध्धान्त दोस्तों यह सिध्ध सद्धान्त विकास की सद्धान्त विकास सील देशों से सम्मनित है तो दोस्तों यह थे हमारे जो पेपर कि पेपर फोर है जो आपका 27 जुलाई को होने बाला है जिसका पेपर कोड है चार सो 71 और टोटल कोशनों की संक्या दोस्तों इसमें टोटल जो कोशन है वह है थ्री नाइन सिक्स यानि तीन सो चैनमें दोस्तों इस वीडियो का आप इतना सेयर करें ताकि सभी के पास पहुंच सके और दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को से ज नवा दोस्तो